कच्छना दोडोगा मा बॉर्डर सीक्यरिटी पोर्स द्वारा सिविक एक्शन कारेक रमनू आयोजन करवा मा आवी होतू कच्छना धोडोग्राम मा त्रोड बटालियन बॉर्डर सीक्यरिटी पोर्स द्वारा सिविक एक्शन कारेक रमनू आयोजन करवा मा आवी होतू जे मा अनंत सी दी आईजी सेक्टर भूजनी विशेश उपस्तेती मा कारेकरम योजाय होतू सरहदी गामों ना नागरिकों ना रदय मा देश उरक्षानी भावना जगावी अने सरहदी गाम ना लोकों ने मददना उद्देश ने ध्यान मा राखी ने सीमा सुरक्षा दढ़ द्वारा कारेकरम ना आवजन करवा मा आवी होतू आ कारेकरम मा सरहदी गामों ना किटला सरपन चो अहीं हाजर रहाता अने 120 जेटला शाड़ा ना शिक्षकों अने विध्यार्थियों मडी ने हाजर रहाता आज हम यहाँ ग्राम दोरोडों में एक सिविक एक्षन प्रोग्राम करने के लिए कत्र हुए जो सेंटरल से फंड मिलता है सिविक एक्षन का तीन बटालियन को इस साल में लगबख चार लाक असी आजार रुपे सिविक एक्षन के लिए अवंटित किये गए उसमें इस छेत्र में धोरोडोडोपी के आसपास में जो भी स्कूल है कुल छे स्कूलों के लिए उन्होंने मांग पहले जाच की उनकी क्या आवशक्ताएं हैं जिसमें पीने के पानी के लिए आरो जो उन पास कंप्रूटर हैं उसके लिए प्रिंटर्स, मोनो ब्लाक, पुर्सियां, खेल का सामान, क्रिकेट किट, बच्चों के लिए सामान और साथ ये साथ विद्याले के लिए भी मोलबूत सामान, जो उनकी आवशक्ता हैं थी, उसी अनुसार छे विद्यालियों के लिए उन्होंने परचेज किया और आज उसे यहां वितरित किया है, इस कारेक्रम में छेत्र के सभी वरिष्ट लोग, जिसमें सरपंच मिया हुसैन जी उपस्तित हुए, अने गाओं के भी सरपंच लोग उपस्तित हुए, सभी स्कूलों के टीचर्स आए, और ये कारेक्रम, कारेवाहक, समादेश्टा स्री मनोज राय के सुपरवीजन में, उनके सभी अधिकारियों ने एक बहुत व्यवस्तित तोर पर आयूजित किया है और मुझे स्वभाग्य मिना है, इसमें मुख्यतिती की रूप में सामिल होकर समान को वित्रित करने का, मैं इसके लिए यूनिट को धन्यवाद करता हूँ, और छेत के सभी लोगों को धन्यवाद करता हूँ, जो अपना समय निकाल कर, इस मंच पर, इस हमारों में, इस आय हइसे लिए गाहाँ हैं!